हलो इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे सिप प्रोटकॉल जो की IMS वोल्टे में यूज होता है और सिग्नलिंग के लिए यूज होता है बहुत ही इंपॉर्डेंट प्रोटकॉल है अगर आपको वोल्टे अच्छे से समझना है और IMS अच् मुल्टी मेडिया सेशन का सिप जो होता है वो IMS में सिग्नलिंग के लिए यूज होता है अब सिप एक अप्लिकेशन लिए प्रोटकॉल है बाई आई टीएफ अब हमारे एक IETF स्टेंडर्ड है इंटरनेट इंजिनिंग टास्कोर तो उसकी कुछ RFC होती है अगर आपको स से डिटेल में पढ़ना है क्या के मैसेजिज होते हैं किसका क्या मतलब होता है कौन से पैरेमिटर से क्या होता है तो आप यह RFC 3261 पढ़ सकते हैं इसके इंटर सारी डिटेल आपको मिल जाएगी अब है सिप का जो हम IMS call flow देखते हैं तो उसका sequence क्या होता है यह कुछ मैंने capture में डाला है यह वायर शार्क से आप निकाल सकते हैं PKP file होती है तो उसके थुरू यह आप निकाल सकते हैं वायर शार्क में आप लॉग ले सकते हैं तो आप देखिए रेजिस्टर सब्सक्राइब ओके इन्वाइट पी रैक एक यह सब जो सिर्फ होता है रिक्वेस्ट र यह सारे इसके messages होते हैं इन सबको आपको अच्छे समझना होगा अगर आपको सिप प्रोटकॉल समझना है तो यह इसका एक call flow है उसके बाद जब यह signaling कर देता है दब RTP protocol यूज होता है उसके बाद हम database सकते हैं voice traffic के लिए हम यूज करते हैं RTP अब यह सिप के कुछ messages हैं अब सिप जैसे मैंने बताया request response होता है तो request के लिए अलग होता है और response के लिए अलग होता है जब भी आप request करेंगे तो उसकी कुछ messages होते हैं जैसे register, invite, act, by, cancel, options, message, subscribe, publish, notify, info, update यह दो category में divide किये होते हैं जो responses होते हैं एक होते हैं प्रोविशनल फाइनल response जब यह वाले response आते हैं जिसे trying, ringing, session progress तो यह एक तरह का provisional है, final नहीं है मतलब continuation में है, final होता है जैसे कि 200 होके जैसे कि यहाँ पर 200 का मतलब 2xx आता है मतलब success तो 200 जब भी आता है तो success, 3x3 से start जो भी होगा redirect, client mistakes, server failure, global failure तो यह इसके request और response के यह messages होते हैं इनको आप अगर धंग से देने तो आपको IMS voltage clear होता हो देखेगा क्योंकि signaling ही सबसे important होती है और जो कि सिफ protocol करता है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसको like जरूर कीजे और मैंने IMS से related बहुत सारे वीडियो डाल रखे हैं, interview questions भी डाल रखे हैं, IMS से related आप उन वीडियो को देख सकते हैं, अगर आपने मेरा चैनल सबस्क्राइब ने किया तो आप सबस्क्राइब जरूर कीजे, मैंने around 30 वीडियो अभी तक डाल चुका हूँ और अच्छा response मिल रहा है, thanks for watching this video.